लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का प्रचार आज होगा समाप्त। 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर 13 मई को होगा मतदान। राज्यपाल ने महात्मा गांधी उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय के कुलपति रामशंकर कुरील को किया बर्खास्त। बीजापुर नक्सली मुठभेड़ पर उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने कहा, बुलेट के दम पर नहीं होगा बस्तर का विकास। और प्रदेश में बस्तर और रायपुर संभाग सहित अन्य क्षेत्रों में अगले कुछ दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश होने और अंधड़ चलने के आसार। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं काजल साहू। अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। ओडिशा में विधानसभा चुनाव के पहले चरण और आंध्र प्रदेश में एक ही चरण के विधानसभा चुनाव के लिए भी प्रचार आज समाप्त हो रहा है। चौथे चरण में नौ राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की छियानवे सीटों पर तेरह मई को वोट डाले जाएँगे। इस चरण में आंध्र प्रदेश की 25, बिहार की 5, झारखंड की 4, मध्य प्रदेश की 8, महाराष्ट्र की 11, ओडिशा की 4, तेलंगाना की 17, उत्तर प्रदेश की 13, पश्चिम बंगाल की 8 और जम्मू कश्मीर की एक सीट शामिल है। उत्तर प्रदेश की 13 लोकसभा सीटों और ददरौल विधानसभा उपचुनाव के लिए 13 मई को मतदान होगा। इन सभी लोकसभा क्षेत्रों में कुल 130 प्रत्याशी चुनाव के मैदान में हैं। चौथे चरण के मतदान के साथ आंध्र प्रदेश में लोकसभा चुनाव संपन्न हो जाएँगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश और तेलंगाना जैसे राज्यों में भी चुनाव खत्म हो जाएगा। चौथे चरण के बाद कुल 18 राज्यों और चार केंद्र शासित प्रदेश में आम चुनाव की वोटिंग खत्म हो जाएगी। छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रमेश सिन्हा ने कल बिलासपुर में हाईकोर्ट के नए तीन न्यायाधीशों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। न्यायमूर्ति राकेश मोहन पांडे ने स्थायी जज के रूप में शपथ ली, तो वहीं न्यायमूर्ति सचिन सिंह राजपूत और न्यायमूर्ति राधा किशन अग्रवाल को एडिशनल जज के रूप में शपथ दिलाई गई। इस अवसर पर उच्च न्यायालय के सभी न्यायमूर्ति उपस्थित थे। उल्लेखनीय है कि विधि और विधायी कार्य विभाग नई दिल्ली द्वारा 9 मई को इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई थी।
छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय 13 मई से 7 जून तक ग्रीष्म अवकाश के कारण बंद रहेगा। उच्च न्यायालय 10 जून को फिर से खुलेगा। इस संबंध में हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार के विनोद कुजूर ने आदेश जारी किया है। ग्रीष्मावकाश अवधि के दौरान हाईकोर्ट के जजों की सुनवाई और केस दाखिल करने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। इस दौरान सभी सिविल, आपराधिक और रीट मामले दायर किए जाएँगे। किसी भी अर्जेंट मामले में अवकाश न्यायाधीश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की मंजूरी ले सकते हैं। अवकाशकालीन न्यायाधीश सुबह साढ़े दस बजे से डिवीजन बेंच कोर्ट की सुनवाई करेंगे और अत्यावश्यक स्थिति में अदालत के समय के बाद भी बैठे रह सकते हैं। यदि समय मिला तो डिवीजन बेंच के मामले पूरे होने के बाद अवकाश न्यायाधीश एकल पीठ अदालत की सुनवाई करेंगे। हाईकोर्ट के वेकेशन न्यायाधीश 13, 17, 20, 24, 27, 31 मई और 3 और 7 जून को हाईकोर्ट के मामलों की सुनवाई करेंगे। गर्मी की छुट्टियों के दौरान शनिवार, रविवार और छुट्टियों को छोड़कर रजिस्ट्री रोजाना सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक खुली रहेगी। ग्रीष्म अवकाश के दौरान तत्काल सुनवाई के लिए आवेदन के साथ सभी नए रिट, सिविल और आपराधिक मामलों को सूचीबद्ध किया जाएगा। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन ने दुर्ग के महात्मा गांधी उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर राम शंकर कुरील को तत्काल प्रभाव से बर्खास्त कर दिया है। इस संबंध में राजभवन से आदेश जारी हो गया है। राज्यपाल ने उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय अधिनियम 2019 की धारा 17 अंतर्गत रामशंकर कुरील के खिलाफ बर्खास्तगी की कार्रवाई की है। रामशंकर कुरील एसोसिएट प्रोफेसर की भर्ती घोटाले में आरोपी थे। राजभवन ने भर्ती घोटाले की जाँच कराई थी। तीन कुलपतियों की जाँच रिपोर्ट सामने आने के बाद राजभवन ने उन्हें बर्खास्त किया है। उनके स्थान पर संभागायुक्त डॉक्टर संजय अलंग को महात्मा गांधी उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय के कुलपति पद की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। डॉक्टर अलंग ने कुलपति पद का कार्यभार भी ग्रहण कर लिया है। बीजापुर जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में 12 माओवादी मारे गए हैं। गंगालूर थाना क्षेत्र के पीड़िया के जंगल में कल हुई इस मुठभेड़ के बाद सुरक्षा बलों ने सभी माओवादियों के शव बरामद कर लिए हैं। सुरक्षा बलों ने माओवादियों के द्वारा स्थापित अस्थायी कैंप को ध्वस्त करने के साथ ही मौके से बड़ी मात्रा में हथियार, विस्फोटक, माओवादी साहित्य और अन्य सामान बरामद किए हैं। पुलिस अधिकारियों के अनुसार पीड़िया के जंगलों में प्रतिबंधित भकपा माओवादी संगठन के बड़े नेताओं की मौजूदगी की सूचना मिलने पर 8 मई को Bijapur, Dantewada, Sukma DRG, Bastar fighters, STF और सीआरपीएफ की संयुक्त टीम माओवादी विरोधी अभियान पर निकली थी। 10 मई को सुबह पीडिया के जंगलों में सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच अलग-अलग स्थानों पर मुठभेड़ हुई। ये मुठभेड़ कई घंटों तक चली। उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने कहा कि सरकार माओवादियों के साथ बातचीत करने को तैयार है। सरकार बस्तर का विकास चाहती है। सरकार की मंशा है कि वहां जो भी आवश्यक सुविधाएं हैं वो बस्तर वासियों को मिले। उन्होंने कहा कि बुलेट के दम पर बस्तर का विकास नहीं किया जा सकता।
है ये सरकार की प्रतिबद्धता है। इसलिए सबसे हम हाथ जोड़कर नक्सलियों से निवेदन भी करते हैं कि भाई आप बातचीत करें, क्या चाहते हैं? अगर आप ये चाहते हैं कि बस्तर में जल जंगल जमीन जो है आदिवासियों का है, तो हम भी यही चाहते हैं, सरकार भी यही चाहती है, दुनिया का मैं कहता हूँ पूरे भारतवर्ष के लोग यही चाहते हैं। को आप कुछ अलग नहीं चाह रहे हैं। बंदूक रख के घूमने का कोई अर्थ नहीं है। मुख्य धारा में आए, बंदूक की बात अब नहीं होती है, अब लोकतंत्र है, चर्चा करके और मसले का हल निकाला जाता है। कोई अब राजा नहीं है, कोई जमींदार नहीं है जो जुल्म ढा रहा है। अभी कल्याणकारी सरकारें हुआ करती हैं, वो सरकार जो पसंद ना आए तो उसको बदल दिया जाता है बाद में। और इसलिए मैं आग्रहपूर्वक कहता हूं कि ये ठीक हो। सौ से अधिक इन चार महीनों में मारे गए हैं। बिल्कुल सरकार ये नहीं चाहती है कि इस तरह से कोई खून खराबा हो। सरकार ये चाहती है कि बातचीत हो, चर्चा हो, लेकिन सरकार इस बात के लिए प्रतिबद्ध है कि बस्तर के गांव में विकास पहुंचना चाहिए।
बीजापुर मुठभेड़ के बाद से जिले में सुरक्षा बलों ने गश्त तेज कर दी है। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
हो गया इंतजाम।
किसका?
गुड्डी की फीस का।
दिखा। बीस हजार का लोन तुरंत? पता है कौन दे रहा है? ब्याज कितना है? लोन विनियमित संस्थानों से ही लें और कर्ज उतना जितनी जरूरत, वो भी जांच कर। हो गया इंतजाम। पगार एडवांस में भेजिए।
आरबीआई कहता है।
सही वित्तीय बर्ताव करे आपका बचाव।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। दुर्ग जिले में बिना हेलमेट और सीट बेल्ट लगाए वाहन चालकों को पेट्रोल पंप से पेट्रोल डीजल नहीं मिलेगा। दुर्ग पुलिस की ये कोशिश है कि इस अभियान से अधिक से अधिक लोग हेलमेट पहने और सीट बेल्ट लगाने के लिए जागरूक हों, जिससे सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने में मदद मिलेगी। इस संबंध में दुर्ग पुलिस अधीक्षक जितेंद्र शुक्ला ने बताया कि अभियान के तहत सबसे पहले तीन पुलिस पेट्रोल पंप में ये नियम लागू किया गया है। उन्होंने बताया कि पिछले एक महीने में सड़क दुर्घटनाओं की विवेचना करने के बाद ये निर्णय लिया गया है।
और पिछले एक महीने की सारी दुर्घटनाओं की विवेचना करने पे हमने देखा है कि इस बीच कुछ दुर्घटनाएँ भी ज़्यादा हुई हैं और दुर्घटनाओं में मरने वालों की नफरी भी थोड़ा ज़्यादा रही है। और परसों मैं स्वयं अपने पेट्रोल पंप के दौरे पे भी था तो वहाँ पे देखा कि ज़्यादातर लोग बहुत ही लापरवाही से और बिना हेलमेट के फैमिली बैठाए हुए आकर वहाँ पे पेट्रोल ले रहे थे। तो अपने दिमाग में वहाँ से एक विचार आया कि पहले हम स्वयं के अपने पेट्रोल पंप से अनुशासन फॉलो कराएँ और जो लोग भी ऐसा बिना हेलमेट या बिना सीट बेल्ट के वहाँ पे आ रहे हैं, उनको किसी भी प्रकार के पेट्रोल डीजल का बिक्री ना की जाए।
इस संबंध में दुर्ग के जिला में संचालित पुलिस वेलफेयर पेट्रोल पंप के प्रभारी शेख मुश्ताक ने बताया कि वे हेलमेट लगाए बिना ग्राहकों को वापस भेज देते हैं। इससे ग्राहकों की नाराजगी भी उन्हें झेलनी पड़ती है।
हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा जो अभी एक्सीडेंट से मौत हो रही पर डे, तो जिस वजह से आप मेरे पेट्रोल पंप में अभी भीड़ कम देख रहे हैं, क्योंकि हम लोग हेल, हेलमेट के ऊपर अभी सख्ती किए हुए हैं और हमारे पुलिस अधीक्षक महोदय ने जो आदेश दिया उसकी हम सख्ती से पालन कर रहे हैं।
वहीं जिला पुलिस के इस अभियान को कई ग्राहकों ने अच्छी पहल बताया। उनका कहना है कि पुलिस विभाग की ये कोशिश निश्चित ही रंग लाएगी और जिले में सड़क दुर्घटनाओं में कमी आएगी।
ये एक अच्छी पहल है, क्योंकि आज अगर बिना हेलमेट के सबसे ज़्यादा जो है हमारे जो युवा वर्ग है वो बिना हेलमेट के एक्सीडेंट होता है और उसके बाद जब उनकी मौत होती है वो एक आ, पूरे परिवार के लिए क्षति है, वो एक व्यक्ति की क्षति नहीं है। तो पुलिस का यह कदम निश्चित तौर पे देखिए, चालान काट लेना एक बात है, परंतु इस तरह के जो प्रयास हैं, जो सामाजिक प्रयास हैं कि हाँ हम पेट्रोल पंप में ही हम ये सुनिश्चित करें कि हाँ जब तक वो हेलमेट लगा के नहीं आएगा हम उसको पेट्रोल नहीं देंगे, तो उसको पहनना पड़ेगा और ये धीरे धीरे क्या होगा, आदत बन जाएगी।
यही रीज़न है कि जो लोग हेलमेट नहीं लगाए उनको पेट्रोल नहीं मिल पा रहा है और ये एक अच्छी पहल है जिसमें कि लोग हेलमेट लगाएँ, इसके लिए उनकी उनकी सुरक्षा के लिए पहल है। तो ये इसके लिए मैं दुर्ग पुलिस को बधाई देता हूँ और उन्होंने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है जिसकी वजह से कम से कम लोग हेलमेट लगाना शुरू करेंगे।
गौरतलब है कि पुलिस ने जिले में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं और सुरक्षित यातायात को बढ़ावा देने के लिए यह अभियान शुरू किया है। भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने दोहा डायमंड लीग में दूसरा स्थान हासिल किया है। चोपड़ा ने अट्ठासी दशमलव तीन छह मीटर दूरी तक भाला फेंका और वे सिर्फ दो सेंटीमीटर के अंतराल से शीर्ष स्थान प्राप्त करने से चूक गए। जैकब वेडलेज पहले स्थान पर रहे। एशियाई खेलों के पदक विजेता किशोर जेना छिहत्तर दशमलव तीन एक मीटर थ्रो के साथ नौवें स्थान पर रहे। वहीं निशा दहिया पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पांचवीं पहलवान बन गई हैं। कल तुर्की के शहर इस्तानबुल में विश्व ओलंपिक क्वालिफायर में निशा ने अड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में सेमीफाइनल में रोमानिया की अलेक्जेंड्रा एंजल को हराया। वे एशियाई चैंपियनशिप की रजत पदक विजेता भी रह चुकी है।
ये पहला मौका है जब पाँच भारतीय महिला पहलवान ओलंपिक में खेलेंगी। पहले ही क्वालिफाइड कर चुकी खिलाड़ियों में अंतिम पंघाल, विनेश फोगाट, अंशु मलिक और रितिका हुडा शामिल है। प्रतियोगिता में भारत के ग्रीक रोमन पहलवान सभी छह भार वर्गों में शुरुआती दौर में हारकर प्रतियोगिता से बाहर हो गए थे। प्रदेश में मौसम ने फिर से करवट लेने वाला है। आगामी पाँच दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश होने और अंधड़ चलने के आसार बन रहे हैं। इसके बाद तापमान में वृद्धि होने की भी संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में रविवार के बाद वर्षा की गतिविधियाँ बढ़ सकती है। हालाँकि इससे अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन नहीं होगा। मौसम विभाग ने कहा है कि अगले दो दिनों में प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। विभाग ने एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ वज्रपात होने और अंधड़ चलने की भी चेतावनी जारी की है। खासतौर से बस्तर और रायपुर संभाग में बारिश होने के आसार है। इसका असर सभी संभागों में पड़ेगा। मौसम विभाग के अनुसार एक द्रोणिका दक्षिण पूर्व राजस्थान से असम होते हुए छत्तीसगढ़ तक स्थित है। एक अन्य चक्रवात मध्य प्रदेश तथा आसपास के क्षेत्रों में फैला हुआ है। इससे तापमान कम रहने के आसार है। इस बीच मौसम विभाग ने देश के मध्यवर्ती पूर्वी और दक्षिणी प्रायद्वीपीय इलाकों में सोमवार तथा गरज चमक के साथ तेज बारिश का अनुमान व्यक्त किया है। कल तक पश्चिम बंगाल और सिक्किम में तेज हवाएँ चलने के साथ बिहार और झारखंड में भी कल तक गरज के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का प्रचार आज होगा समाप्त। 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर 13 मई को होगा मतदान। राज्यपाल ने महात्मा गांधी उद्यानिकी और वानिकी विश्वविद्यालय के कुलपति रामशंकर कुरील को किया बर्खास्त। बीजापुर नक्सली मुठभेड़ पर उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने कहा, बुलेट के दम पर नहीं होगा बस्तर का विकास। और प्रदेश में बस्तर और रायपुर संभाग सहित अन्य क्षेत्रों में अगले कुछ दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश होने और अंधड़ चलने के आसार। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।